गुद्ध मॉनिंग गाइज वेलकम बैक टो माइ न्यू गेम प्ले वीडियो तो गाइज आज हम फिर से एक बार खेलने वाले है होरर गेम जिसका नाम है ग्रैनी चैप्टर टू तो गाइज आज हम नॉर्मल मोड में हेलिकॉप्टर इसकेप करने वाले है तो देख सकते हैं आप लोग इधर मैंने नॉर्मल मोड कर दिया है तो चलो गाइज प्ले कर देता हूँ और देख लेते हैं हमें नॉर्मल मोड में ग्रैनी चाप्टर टू में हेलिकॉप्टर एसकेप कर पाते हैं या नहीं और उससे पहले अभी तक इस वीडियो को किसी ने लाइक नहीं किया होगा तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक करो चैनल पर जो बंदे न्यू हो तो प्लीज सब्सक्राइब करो तो यहाँ पर गा इदर गन मिलती है या नहीं देख लेते इसके अंदर मिलती है या नहीं देख लेते गाइज ओ बाई यहाँ पर गाइज गन नहीं मिली तो चलो मुझे डूनना है किसी भी तरह और गाइज यहाँ ओ बाई नूबड़ा जग चुका है गाइज और उसने मुझे देख लिया तो देख लेते रुको मुझे गाइज सबसे पहले ग्रैनी को नीचे बुलाना है और उसके बाद मैं उपर जा सकता हूँ तो चलो चलो इधर मैं थोड़ा साउंड करके ग्रैनी को नीचे बुला देता हूँ गाइज इसे ओपी गाइज रुको रुको ओ ग्रैनी आ रही इसके अंदर मैं छुप लेता हूँ ताकि ग्रैनी और ग्रैंडपा ना आ जाए ओ पी गाईज इसको आप कर दिया तो चलो गाईज ओ इसके अंदर हमें मिल चुका है हैंडेल लेकिन गाईज यहाँ पर ओ बाई साउंड हो चुका है तो चलो गाईज इसके नीचे चुप ले चलो गाईज ग्रैनी जा चुकी है तो चलो मैं खड़ा हो जाता हूँ अब और उसके ओ भाई यहाँ पर ग्रैंडपाने गाईज मुझे देख लिया है और मुझे गैरेंटी है वो मार देगा गाईज और उसने मुझे मार दिया तो चलो गाईज डे टू स्टार्ट हो चु आप देख सकते हो मैं सीधा बाहर की साइड आ चुका हूँ और इधर मैं गंड होने की कोशिश करूँगा तो चलो देख लेते कि इधर है क्या ओ भाई सामने गंड है तो चलो गाईज अब ग्रैंडपा को उड़ाने की कोशिश आर सामने है ग्रैंड यहाँ पर गाईज मै मैंने ग्रैंडपा को भी उड़ा दिया है तो इसके गले में जो सिकुरिटी की है वो लेकर मैं बाग चलता हूँ तो चलो गाईज एमो भर के रख देते है इधर ओ मिल जा यार ओ भाई मिल गई तो चलो इधर डाल देते और की की दर है देख लेते नो बड़े हट तो गाईज यहाँ पर अब मैं सिकुरिटी रूम को खोलने वाला हूँ तो चलो सामने क्या है देख लेते हैं तो गाईज यहाँ पर फ्यूज मिल चुका है तुमारा काम बन चुका है हमारा तो चल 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 ओ इधर बोट की है उसका भी कोई काम नहीं गाईज उपर की स कर गाईज यहाँ पर वेपन की डून लेता हूँ मतलब वेपन की किदर है देख लेते तो चलो चलो गाईज ओ भाई तुमारे भाई को वेपन की मिल चुके है तो चलो गाईज यहाँ पर ग्रैनी और ग्रैनपा जिन्दा हो चुके होंगे तो इसलिए हम अब क्या करें हेलिकॉप्टर मैनियोल मिल चुका है गाईज तुमारे भाई को तो तुमारा भाई हेलिकॉप्टर इसकेप कर देगा तो इसके अंदर कुछ भी नहीं इधर प्लग है तो स्पार्किंग प्लग मिल चुका है तो गाईज यहाँ पर यह जो शौटगन है उसको लेकर में बाहर की साइड आ जाता हूँ और ग्रैनी और ग्रैनपा को उड़ाने के बाद जो ग्रैनपा के पीसे से मतलब तस्वीर के उसे हम कलेक्ट करेंगे तो चलो आ जाओ ग्रैनी और ग्रैनपा नीचे तो चलो गाईज ग्रैनी नीचे आ चुकिये तो चलो इस नूबड़ी को उड़ा देता हूँ मैं आज़ा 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 ओ बाई ग्रैनी को मैंने उड़ा दिया है चलो अब ग्रैनपा को उड़ा देते हैं सामने है बुड़ा और इसको मैंने उड़ा दिया ओ भाई खतरनाक तरीके से उड़ा दिया चलो गाइस एम उबर के मैं गन को इदरी फेक देता हूँ और गाइस यहाँ पर मैं कावबार लेकर जो बकसा है उसे खोल देता हूँ उसके अंदर हमें शायद से कुछ अच्छी चीज मिल जाए तो चलो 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 गाइस यहाँ पर मुझे मिल चुका है फ्यूल तो हमारा काम बन चुका है तो चलो यह जो तस्वीर है इसे मैं कलेक्ट कर देता हूँ चलो चलो गाइस यहाँ पर इसका इधर ओपी गाइस इधर एक मिल चुका था और चल लेकर आ जाताँ। चलो इधर से ही हम जाएंगे और गाईज चलो यहाँ पर यह तैस्वीर लेकर मैं उपर की साइड चलता हूँ। गाईज यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैं ये जो तस्वीर है वो लेकर उपर की साइड आ चुका हूँ तो चलो अंदर की साइड मैं लगा देता हूँ इधर मुझे तीनो की तीनो तस्वीर लगाने है तो चलो गाईज यहाँ पर ये जो तीनो की तीनो तस्वीर है वो मैं लगा देता हूँ और उसके बाद आगे का काम हम करेंगे तो चलो चलो यहाँ पर मैं कर देता हूँ इसको लगा देता हूँ गाइज और उसके बाद आगे की साइड शूटिंग एरिया होगा और उसके अंदर हमें शूट करना है और उसके बाद अगला डोवर खुल जाएग तो चलो guys यहाँ पर यह आकरी तस्वीर मैं लगा देता हूँ और guys यहाँ पर मैंने गण इधर आके रखी थी मतलब लाके रखी थी और चलो guys यहाँ पर guys इधर हमें मिल चुका है shooting area तो guys इधर मैं फटा पट से सभी arrows मतलब shoot कर देता हूँ aims तो चलो guys यहाँ पर guys मैंने सब कुछ complete किया है और guys इधर मुझे लाकर लगानी है जो white color की fuse थी वो लाकर लगानी है तो चलो guys नीचे मैंने देखा था मतलब guys यहाँ पर मैंने रखा था तो चलो सबसे पहले मैं granny और grandpa को उड़ा देता हूँ और उसके बाद आगे का काम हम कर सकते तो चलो आजाओ नूबडो तो यहाँ पर मैं sound कर देता हूँ नूबडे लोग आने के लिए guys और guys यहाँ पर मैंने sound कर दिया है और सामने आ चुकी है granny और उसको मैंने उड़ा दिया guys चलो चलो grand grandpa नूबडा किदर है देख लेते नूबडे किदर है आजा आजा नूबडे तो किदर है तो guys यहाँ पर नूबडा नहीं दिक्राया आप देख सकते इदर नूबडा किदर भी नहीं guys और इस नूबड़े को मुझे डूनना होगा वरना ये guys मुझे तकलीब देगा नूबड़ा तो चलो चलो यहाँ पर किदर तो डूनना पड़ेगा इस नूबड़े को और guys सामने है नूबड़ा और इसको मैंने उड़ा दिया तो चलो यह जो वाइट कलर की फ्यूज है वो लेकर हम उपर की साइड चलते लेकिन उससे पहले मैं नीचे जाकर कावबार का जो बकसा है उसे खोल देता हो ताकि उसके अंदर हमें क्या मिलता है देख लेते क्योंकि अभी ग्रैनी और क्रैंडपक मैंने मार दिया है और कटर से हम खोलने वाले है उपर का होरर बकसा तो चलो गाइज मैं दिखाता हूँ यहाँ पर मैं उपर की साइड आ चुका हूँ और इधर मैं खोलने वाला हूँ होरर बकसा तो चलो चलो गाइज यहाँ पर गाईज आप देख सकते हो मैं उपर की साइड आ चुका हूँ और गण लेकर मैं चलता हूँ उपर की साइड और अंदर का जो होरर बकसा है उसे खोल देते चलो गाईज यहाँ पर मैं सबसे पहले अब नीचे जाकर यह फ्यूज लेता हूँ और उसके बाद फ्यूज लगा या फ्यूज आप देख सकते हो इधर ग्रीन लाइट आ चुकी है तो चलो गाईज आगे का काम हम कर देते हैं यहाँ पर गाईज अब मैं इस होरर बॉक्सों को तोड़ने वाला हूँ मतलब हरर जो बॉक्स है उसे तोड़ने वाला हूँ और यह सबसे पहले गेट खोल दे होगा चलो गाईज इसके अंदर हो गाईज इसके अंदर मुझे मिल चुका है सेप की और मुझे गैरेंटी यहाँ यहाँ पर मुझे सेप की के अंदर वैपन सुरी गाईज हेलिकॉप्टर की नहीं मिलने वाली तो चलो अब मैं क्या करूँँगा सबसे पहले आगे का करने के लिए जो टेप चाईए वो चाहिए मुझे और सबसे पहले वो ढूनना ये मुझे तो चलो गाइज अभी मुझे दो चीजे कर ग्रेंड पा तो गाइज यहाँ पर सामने अचनक से ग्रेंड पा गया था और मेरे में थी स्रिप एक एमो तो चलो गाइज यहाँ पर मैं गंड लेकर चलता हूँ और उस नूबडे को उड़ा देता हूँ तो चल आजा नूबडे ओपी गाइज इसको मैंने उड़ा दिया त गाइज यहाँ पर बेबी स्पाइडर को तो चलो गाइज यहाँ पर बेबी स्पाइडर को मारने की हम कोशिश जारी रखते हैं तो चलो चलो गाइज यहाँ पर मैं काम कर देता हूँ इदर इस हॉल को बंद कर देता हूँ तो चलो गाइज इसका काम हमने कर दिया है और बहुत जरूरी है गाइज ले ले नूबडे चल निकल तो गाइज यहाँ पर मेरी एमो जा चुकी है तो चलो इदर गन फेक देते और हमारा काम फटा फटा ओ भाई मैंने बोला था गाइज इदर मुझे हेलिकॉप्टर की मिल जाएगी तो चलो गाइज तुमारे भाई का का हो चुका है अब जल्दी जल्दी मैं नीचे जाकर लेकिन इस डौर में देख लेते क्योंकि इदर मैंने देखा नहीं था तो चलो गाइज इदर मुझे कुछ भी नहीं मिला और अब मैं जल्दी जल्दी नीचे जाकर देखने वाला हूँ मुझे टेप मिल पाता है या नह मिल चुका है तो गाईज ओपी इसी बात पर एक लाइक ठोक दो ताकि हमें टेप मिल चुका है गाईज तो चलो जल्दी जल्दी जाकर मैं उपर की साइड टेप लगा देता हूँ लेकिन उससे पहले गाईज हम इन दोनों को उड़ा देंगे ताकि हम इसकेप करने के लिए रेडी है गाईज तो चलो चलो यहाँ पर गाईज यहाँ पर मैं थोड़ा सा शोर मचा देता हूँ और उसके बाद ग्रैनी और ग्रैंडपा को आने के बाद उड़ा देता हूँ तो चलो आजाओ नूड़े लोग तो ग्रैनी आ चुकी है गाईज ले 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 निकल ओपी यहाँ पर ग्रैंडपा को देख लेते किदर हैं ओ भाई यहाँ पर ग्रैंडपा आचानक से आ चुका था लेकिन कोई बात नहीं चलो गाईज यहाँ पर इन दोनों को मैंने उड़ा दिया है और यहाँ पर अब मैं टेप लेकर इधर ही ड्रॉप करूँगा और लेकर आता हेलिकॉप्टर की तो चलो गाईज यहाँ पर शॉट कट से हम चलते हैं और गाईज यहाँ पर आप देख सकते हो मैं इसकेप करने के लिए रेडी हूँ तो चलो गाईज हमारा पूरा काम रेडी हो चुका है और गाईज यहाँ पर तुमारा वाई हेलिकॉप्टर इसकेप करने के लिए रेडी है तो चलो गाइज इदर में टेप लाकर रख देता हूँ गाइज और यहाँ पर आप देख सकते हो मैं टेप लेकर निकल चुका हूँ उपर की साइड और गाइज चलो तो गाइज आप देख सकते हो इदर मैं आप रिपेर करूँगा इस पंखे को और यहाँ पर मेरी एक गलती हो चुक है guys मैंने अभी तक fuel लैने के लिए आ चुकाई और guys यहाँ पर मैंने fuel ले लिया है और चलो यहाँ पर ऊपर की साइड भी मैं आ चुकाई और guys अब हम helicopter में fuel बार देते हैं guys अगर मैंने बिना fuel के helicopter उड़ा दिया होता तो क्या होता मुझे comment में आगे हम देख लेंगे बिना fuel के helicopter उड़ पाता है या नहीं तो चलो guys यहाँ पर मैंने fuel भर दिया है तो चलो अब मैं helicopter उड़ाने के लिए ready हूँ guys यहाँ पर थोड़ा wait कर देते ग्रैनी को बुला देते और उसके बाद हम helicopter escape करेंगे तो चलो guys यहाँ पर guys मैंने बहुत सारे चीज़े डालने के बाद यहाँ पर मैंने last cutter डाल दिया है और guys यहाँ पर देख ओ भाई आ चुकी है नूबडी नीचे तो बाई बाई ग्रैनी तो चलो guys ग्रैनी को हमने देख लिया है तो guys यहाँ पर तुमारे भाई ने helicopter escape कर दिया है नॉर्मल मोड में तो guys यह वीडियो कैसा लगा मुझे comment में बताओ अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक करो चैनल पर भी जो भी बंदा न्यूँ है तो प्लीज सब्सक्राइब करो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए ग्रैनी की तरब से और मेरी तरब से बाबाई